तो हेलो गाइस कैसा आप सब आप अब लाइब में सब कुछ है सही चल रहा है तो गाइस आप सभी ने रिक्वेस्ट किया था कि लिए अभी के लिए मार्केट में आपको कोई-भी 100 % वर्किंग और 100 % going आपको नहीं मि अपर इस आप down कर लेना इं। यह इंस्टाल करने के बाद आपद जी करने के अंतर कोश्राइन की सेटिंग के अंदर और कुछ चेंजस करना पड़ेगा तब जो जो तो Gcam है, यह almost perfectly काम करेगा, almost perfectly, 100% perfectly काम नहीं करेगा, ठीक है, अब Realme 3 Pro के Gcam में आपको क्या-क्या चेंज करना पड़ेगा, उसके उपर मैंने एक अलग सा वीडियो बनाया है, उस वीडियो का लिंक भी में नीचे description पर इंक्लूट कर दूँगा, वहाँ से जाके आप चेक कर लेना, तो ठीक है गाइस, वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आना में शोवीक, और आप देख रहे हो, वन मिलियान गैजेट्स, तो गाइज मैंने इस वीडियो की description में, Redmi Note 7 Pro के लिए दो Gcam का link डाल दिया है, एक है 6.1 and second one है version 6.2, and Redmi 3 Pro का भी Gcam का link मीचे है, आप वहाँ से download कर सकते हो, तो यहाँ पर जो 6.1 है, वहाँ अल्मोस्ट ठीक्टा काम कर रहा है, यहाँ पर allow करना है, तो चलो आप देख लेते हैं क्या क्या सेटिंग में चेंज करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको more पर जाना होगा, then settings, दिन उपर जो कुछ भी setting है, advance के अंदर भी जो कुछ भी setting है, और रख दो, चेंज करने की कोई ज़वरत नहीं है, यहाँ पर जो back camera maximum resolution है, आप 48MP में भी शूट कर सकते हो, बाट मैं by default इसको 12MP पर रखना पसंद करता हूँ, front camera maximum 13.2MP है, video आप maximum 4K तक शूट कर सकते हो, front camera में भी आप maximum full HD तक शूट कर सकते हो, बाट यहाँ आप जो changes करना होगा, आपको Gcam settings करना होगा, यहाँ पर आना होगा, यहाँ पर आपको HDR plus enhance for portrait mode इसको enable करना होगा, then disable zoom for portrait mode इसको भी enable कर लो, then यहाँ पर आपको saturation adjustment है, इसको थोड़ा सा change करना पड़ेगा, क्योंकि यह camera थोड़ा सा desaturated image लेता है, highlight, back camera, highlight saturation इसको आप 2.0, shadow saturation इसको आप रखदो 2.4, front camera में भी आपको same रखना होगा, 2.0 and shadow saturation 2.4, then back चलते है, again Gcam settings के अंदर जाना पड़ेगा, then यहाँ पर आपको set JPEG quality इसको आपको select करना होगा, 100% पर, ठीक है, और कुछ change करने की ज़रूरत नहीं है, जो कुछ भी है, ठीक ठाक है, यहाँ पर camera के अंदर almost हर एक feature ठीकता काम कर रहा है, यह सब disable कर दो, फाल्तू की चीज़ है, तो camera के अंदर almost हर एक feature ठीकता काम कर रहा है, बट यहाँ पर जो slow motion option है, यही ठीकता काम नहीं कर रहा है, और आप देख सकतो camera crash हो रहा है, so slow motion के लिए, जो default, जो stock camera यह पर उसको आप यूज़ करो, and realme 3 pro की बात किया जाए, तो इसके उपर मैंने एक अलग सा video बनाया है, gcam में, क्या क्या सेटिंग में आपको changes करना पड़ेगा, तो उस video का link मैं नीचे description पर डाल दूँगा, आप वहाँ सा जाके चेक कर लेना, इस video पर इसलिए इंक्लूड नहीं किया, क्योंकि वीडियो बहुती लेन्दी बन जाएगा, so description पर लिंक है, जाके चेक कर लो, पहले install करना होगा, then setting में changes करना होगा, तब जाके यह दो gcam almost ठीक ठाक काम करेगा, तब चलो comparison वीडियो शुडू करते है, तो guys, नहीं आपर camera comparison शुडू करने से पहले, जितना भी photos left side पे होगे from realme 3 pro's Gcam, जितना भी photos right side पे होगे from Redmi Note 7 pro's Gcam, तो इस sample में आप देख सकता हो, realme 3 pro ने थोड़ा सा bright and well exposed image capture किया है, वारास जो redmi note 7 pro का image है, background, even जो skin tone उसको थोड़ा सा dark capture किया है, बाइद वे दोनों इमेज बहुत ही अच्छा है अब डेमर मैंने Redmi Note 7 Pro का इमेज 48MP पर शूट नहीं किया है मैंने 12MP पर किया है बैसिकली नॉर्मली 12MP पर होता है तब डिटेलिंग की बात किया जाए तो यह पर आप देख सकतो रियल्मी 3 Pro में आपको थोरा सा बेटा डिटेलिंग देखने को में लेगा इस सेंपल में आप देख सकतो दोनों इमेज अल्मोस्ट सेम है बट तो भी Redmi Note 7 Pro में आप देख सकतो थोरा सा डार्क टोन है वाराज रियल्मी 3 Pro में आप देख सकतो इमेज बहुती वेल लिट एन वे देख सकतो जो एज का कट आउट है उधना परफेक्ट नहीं है नहीं सेंपल को थोरा सा ध्यान से देखना क्योंकि मैंने इस सेंपल को तीन मोड पर लिया है बेसिकली HDR मोड पर है और रियल्मी 3 Pro का जो इमेज है लेप साइड में आप देख सकतो जो स्काई है जो पानी है आपर एक्सपोजर को बहती अच्छे तरीके से कंट्रोल किया है वाड़ेज नोट 7 Pro ने थोरा सा ब्लोन आउट कर दिया है और रियल्मी 3 Pro की इमेज में आपको सैचुरेशन थोरा सा ज़ादा देखने को मिल रहा है वाड़ेज रेड्मी नोट 7 Pro में सैचुरेशन थोरा सा बैलनस्ट है नो सेम सैंपल को HDR एंहांस मोट पे लिया गया है रियल्मी 3 Pro ने ओवराल इमेज में एक्सपोजर को ठीक ठाक रखा है वाड़ेज रेड्मी नोट 7 Pro ने जो फेस का एक्सपोजर है उसको थोरा सा अंडर एक्सपोज कर दिया है वाड़ेज बैक्ग्राउंड क बात किया जाए तो दोनों इमेज में बैक्ग्राउंड बहुत ही दूर था सो एज डिटेक्शन ऑन पॉइंट है एंड परफेक्ट है तब चलो कुछ लैंड्सकेप सैंपल्स भी ट्राइ कर लेते हैं इस सैंपल में आप क्लियरली देख सकतो दोनों इमेज आल्मोस्ट सेम में आपको कुछ ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा रेड्मी नॉट्समेन प्रो का इमेज थोड़ा सा डार्क है एंड थोड़ा सा नैच्रल कलर टोन में है वाड़ेज यहां पर रियल्मी 3 प्रो ने इमेज को थोड़ा सा रेडिस कलर टोन में कैप्चर किया है इस सेंपल को HDR Enhanced Mode पे लिया गया है दोना इमेज में आपको उतना ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा बहुत अच्छा इमेज है सिर्फ यहां पर रियल्मी ने थोड़ा सा स्रेचुटेड कलर टोन में कैप्चर किया है ने इस सेंपल में आप क्लियरली देख सक आप तो एक bright daylight photo है यहांपर आपको quality में उतना ज्याधा difference देखने को नहीं मिलेगा बाट यहांपर color tone में आपको definitely difference देखने को मिल रहा है रियल्मी ने थोरा सा कुलर्ट टोन एड शाव में और रेड्मी नोट्समेन परो ने थोरा सा वर्म टोन में कैप्चर किया है इस पोट्रेड मोट फटो को संसेट का टाइम पर लिया गया है अब आप क्लियरली देख सकते हो रियल्मी ने जो अवरल एक्स्पोजर है बहुत ही अच्छे तरीके से बैलेंस्ट एक्स्पोजर में कैप्चर किया है वेराज रेड्मी नोट्समेन प्रो ने एगेन यहां पर जी कैम का थोरा सा प्रॉब्लेम है तो यहां पर आपको दोने इमेज में एज़ी टेक्शन में थोरा सा प्रॉब्लेम देखने को मिल रहा है तब चलो कुछ क्लोज अप शॉट्स भी ट्राइ कर लेते हैं तो यहां पर आप क्लियरली देख सकते हो दोने इमेज बहुत ही अच्छा है सिर्फ यहां पर रियल्मी ने थोरा सा कुलर टोन एंड शाओमी ने और रेड्मी नोट 7 प्रो ने थोरा सा वर्म टोन ने कैप्चर किया है अब डिटेलिंग की बात किया जाए तो दोने इमेज में आपको अल्मोस्ट सेम सा डिटेलिंग देखने को मिलेगा तब चलो कुछ front camera selfies भी ट्राइ कर लेता है तो यहां पर मैं आप लोगों को clearly कह देता हूँ कि यहां पर जो Redmi Note 7 Pro का Gcam है वो front camera में उतना अच्छा output नहीं देता है बहुत ही dark image create करता है और जो color tone है उसको भी fade capture करता है तो यहां आप clearly देख सकते हो realme 3 pro का front camera image है बहुत ही clear है इवें जो color tone है वह भी बहुत pleasing है सेम सैंपल को portrait mode पर लिया गया है अपर आप एगें देख सकते हो Redmi Note 7 Pro का image तोड़ा सा dark है and realme ने आपर बहुत ही अच्छे तरीके से image को balanced exposure में capture किया है इस सेल्फी को sunlight की against लिया गया है पीछे sun है realme ने आपर overall face को बहुत ही अच्छे तरीके से expose किया है whereas Redmi Note 7 Pro में आप हर एक selfie image में आप देख सकते हो मतलब Gcam के थूरु जो selfie आ रहा है उतना perfect नहीं है मतलब यहां पर Gcam ठीक ठाक काम नहीं कर रहा है यह पर हर एक selfie में आपको बहुत ही dark image देखने को मिल रहा है तो daylight photos बहुत चेक कर लिया आप चलो कुछ low light photos भी चेक कर लेते हैं तो इस sample में देखा जाए तो मुझे special difference देखने को नहीं मिल रहा है Realme का कला थोड़ा सा saturated लग रहा है और almost दोनों image सेम ही लग रहा है अपर देखने में तो पहला वला sample normal HDR mode पे था और इस image को night side mode पे लिया गया है आपको clearly देख सकतो दोनों image में बहुत ही अच्छा detailing है इवन दोनों image में आपको उतना जादा difference देखने को नहीं मिल रहा है Almost similar है बहुत ही अच्छा output है Now low light में human subject की photo लिया जाए तो आप आप देख सकते हो यह normal HDR image लिया गया है आप आप clearly देख सकते हो realme काई थोरा सा बेटर लग रहा है color tone भी थोरा सा pleasing है For as Redmi Note 7 ने एगें थोरा सा faded color tone में capture किया है Now same sample को night side mode पे लिया गया है night side mode में आपको उतना जादा difference देखने को नहीं मिल रहा है दोनों image almost same है Now यहाँ पर situation बहुत ही dark था यहाँ पर मैंने दोनों Gcam में night side mode on करके लिया है And दोनों ही camera ने बहुत ही अच्छा काम किया है Realme ने थोरा सा yellowish tone में and यहाँ पर Redmi ने थोरा सा cooler और थोरा सा natural tone में capture किया है Gcam में Redmi Note 7 Pro का जो front camera है और daylight पे थोरा सा dark image capture करता है And यह night पे एकदम useless बन जाता है अब देख सकते हो Image पुरा black out हो गया है Whereas Realme 3 Pro ने आपर front camera में बहुत ही अच्छा काम किया है By the way यहाँ पर मैंने दोनों image को night side mode on करके लिया है Selfie में and Realme 3 Pro ने आपर बहुत ही अच्छा काम किया है Whereas Redmi Note 7 Pro का जो Gcam mod है अभी के लिए ठीक ठाक नहीं है अच्छा ठीक है चलो आप video sample चेक कर लेते है By the way यह video record हो रहा है दोनों ही phones की back camera से with Gcam in full HD And Gcam में आपको full HD में EIS मतलब electronic based stabilization का support देखने को मिल जाता है And by the way आप clearly देख सकतो जो EIS है और Stabilization है वो बिलकुल काम नहीं कर रहा है दोनों ही video में आपको बहुत ही ज़्यादा shake देखने को मिल जाया है And guys और एक चीज अगर आपको Redmi Note 7 Pro के लिए कोई भी perfect Gcam link मिले तो comment section में डाल देना मैं उसे check करूंगा अगर वो perfectly काम कर रहा है तो मैं description पर इसका link include कर दूंगा By the way अभी के लिए तो मुझे Redmi Note 7 Pro के लिए यही दो Gcam का link मिला है जो almost ठीक ठाक काम कर रहा है अब download करके check कर सकते हो And Realme 3 Pro का जो Gcam का link है almost ठीक ठाक काम कर रहा है इमेज quality में आपको कोई भी problem देखने को नहीं मिलेगा By the way जो camera UI है ओथरा सा laggy है ओथरा सा buggy है कभी कबार आपको image लेने के लिए shutter button के उपर आपको double press करना पड़ता है बस यही एक problem है and slow motion काम नहीं कर रहा है और video recording में आपको कोई भी stabilization देखने को नहीं मिल रहा है बस यही कुछ problem है Realme 3 Pro में और almost हर एक feature Realme 3 Pro के Gcam में ठीक ठाक काम कर रहा है तो guys यही था most requested G camera comparison video बट इसके बाद आएगा stock camera comparison video तो उसके लिए subscribe करना मत भूलना and video अगर आपको अच्छे लगए तो video को like करना मत भूलना तो guys इस video के लिए इतना ही आप से मुलागात होगी में next video में तब तक के लिए bye